अगर आपने इसे प्रिफर्स वीडियो अभी तक नहीं देखा तो कंप्लिट लिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में एक बार डिस्क्रिप्शन अब जरू चेक कर लोगे तो यहां पर सिम्टी दिया है कि टर्सरी सेक्टर यानि प्राइमरी और सेकेंडरी से जस्टिफाई दे स्टेटमेंट विद सुटेबल आर्यूमेंट तो इसको इस वर्ड को इस स्टेटमेंट को हमें जस्टिफाई करना है with suitable argument के साथ तो चलिए एक एक करके हम लोग करते हैं तो number one point में हम लोग क्या लिख सकता है कि tertiary sector जो होता है actual में यह service industry प्रोवाइड करता है जहाँ पर primary sector और secondary sector जो होता है अपने goods को produce करते हैं ठीक है तो यह एक point हो गया tertiary sector क्या होता है एक support एक aid प्रोवाइड करता है in the growth of primary and the secondary sector ठीक है तो आप इस टाइप से दो points तो आराम से लिख सकते हो third point क्योंकि तीन marks के हैं तो minimum तो आपको तीन points तो लिखने हैं दो points अपने लिख दाले third point में हम लोग देखेंगे कि tertiary sector helps the production process यानि कि यह क्या करता है production process में help करता है मतलब क्या हुआ था तो एक example के थूँ हम लोग इसको समझते हैं example में देखेंगे कि the good produced in the primary and the secondary sector would be transported by truck and the trains and then sold in the market यह सारा का सारा काम किसका होता है तो tertiary sector का यह सारा का सारा काम होता है तो इस टाइब से हम लोग बोल सकते है कि tertiary sector जो होता है वो help करता है production process में या फिर हम लोग बोलता है transportation वाले process में सारा का सारा work जो होता है वो tertiary sector का ही होता है तो यह तीन points पर आपको लिख लेने हैं एक और bonus point हम लोग लिख लेते हैं बोनस point में क्या होगा the tertiary sector offer services including banking, communication and transportation ये सारा का सारा चीज में वो क्या करती है offer या फिर हम लोग बोलता है service offer करती है उसके साथ साथ अगर आप लिखना चाहो तो ये भी लिख सकते थे कि ये जो होता है more employment generate करती है compare to other sector ठीक है मतलब किस sector के बारे में बात हो रहा है तो हमारे पस tertiary sector के बारे में यहाँ पर बात हो रहा है तो I hope कि ये concept आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में question number 30K solution के साथ complete list का link मिलेगा आपको description में तो एक बार description आप जबू चेक कर लोगे